26 अक्टूबर 1948 को सम्विधान सभा अध्यक्ष के माध्यम से प्रारूप समस्त सदस्यों को पुना वित्रित किया गया। इनमें संशोधनों के सुझाव, मूल अनुक्षेद एवं धाराओं को सामने के ही पन्ने में मुद्रित किया गया था। इस प्रारूप में 243 अनुक्षेद और 13 अनुसूची थी। 4 नमबर 1948 को डॉक्टर अम्बेडकर ने सम्विधान का पूर्ण प्रारूप प्रस्तुत किया और स्पष्ट किया की 1935 अधिनियम का अधिकांश भाग क्यों लिया गया है तथा भारत में कैसी शासन प्रणाली होनी चाहिए। 15 नमबर 1948 को प्रारूप पर खंडवार वधारवार विचार विमर्ष प्रारंब हुआ। इसके लिए 11 माह तक लगातार अधिवेशन हुए। 17 सितंबर 1949 तक 2500 संशोधन प्रस्तावों पर विधिवत तर्क होते रहे। 8 जन्वरी 1949 तक 67 अनुक्षेदों पर निर्णे हुआ। इसे प्रथम वाचन कहा गया। इसी प्रकार 16 नमबर 1949 तक कुल 306 अनुक्षेदों पर विचार विमर्ष कर सहमती बन पाई। इसे दृतिय वाचन कहा गया। 17 नमबर 1949 को समविधान सभा ने प्रारूप का तीसरा वाचन प्रारंब किया। और प्रारूप के कुल 395 अनुक्षेद, 8 अनुसूची वा 22 भागों पर चर्चाय की गई। और 26 नमबर 1949 को इसे स्विक्रित किया गया। 24 जन्वरी 1950 को समविधान की दो पांडूलिपियां समविधान सभा में रखी गई। ये अंग्रेजी वा हिंदी में थी। अंग्रेजी में एक मुद्रित प्रती भी प्रस्तुत की गई। अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के निवेदन पर समस्त सदस्यों ने सभी तीनों प्रतियों पर हस्ताक्षर किये। राष्ट्रगान और वंदे मात्रम गायन के साथ समविधान सभा का कारे समाप्त हुआ। समविधान निर्माण में कुल दो वर्ष ग्यारा मा अठारा दिन का समय लगा।